aaditya thackeray युवा नेता बोल करके पिछले पाँच साल पहले यहाँ पर आए थे और वो बाला साहब ठाकरे के नाती है, इसलिए लोगों को ऐसा लग रहा था कि इनको एक मौका देना चाहिए और हम लोगों ने वर्लीकर की जनता ने यहाँ पे उनको अच्छा मौका दिया। लेकिन मौका मिलने के बाद पिछले पाँच साल वो यहाँ पे दिखे भी नहीं, ना उनका एक जनसंपर्क कार्यालय यहाँ पे खुल सका।
आप बोल रहे हैं युवा नेता उनको, वो पिछले पाँच साल हम लोग ने उनको चुन के दिया, लेकिन पाँच साल के बाद परसों आए, नीचे से सिर्फ हाथ हिला के चले गए, लेकिन लोगों से बात नहीं की कि क्या समस्या है क्या है।
वर्लीकरों की एक ही, एक ही मांग है कि जो भी यहाँ से आमदार खासदार वो चुन के जे-, देते हैं, वो चार साल गायब होते हैं और वो अगले इलेक्शन में ही दिखते हैं। लेकिन अभी वो लोगों की मांग है कि हमको मिलने वाला, दिखने वाला और हमारे समस्या सोड़ने वाला आ, यहाँ का आमदार खासदार होना चाहिए।
लेकिन महाविकास आघाड़ी ने कोरोना के टाइम में बहुत अच्छा काम किया, ये भी बात है।
महाविकास आघाड़ी ने कोरोना के टाइम में सिर्फ फेसबुक लाइव किया है, बाकी कुछ नहीं किया। वो माझा परिवार माझी जवाबदारी, उनका ये नारा रहा है उद्धव जी का कि माझी परिवार माझी जवाबदारी। उन्होंने हमारे जनता के लिए कुछ नहीं किया, वर्लीकरों के लिए कुछ नहीं किया।
नमस्ते, मैं हूं आरती कुलकर्णी, वन इंडिया हिंदी में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम इस वक्त Worli के इलाके में हैं जहां से आदित्य ठाकरे चुनाव लड़ रहे हैं। उनके खिलाफ है एकनाथ शिंदे गुट के milind deora और मनसे के संदीप देशपांडे। हम मतदाताओं से पूछेंगे, आपको क्या लगता है किसकी जीत होगी?
इस बार तो milind deora जो शिवसेना ग- के उम्मीदवार है उनकी जीत सौ टका होने वाली है।
अच्छा, आपको क्या लगता है milind deora की जीत क्यों होने वाली है?
मुझे लगता है कि जो यहाँ पे समय देगा उसकी जीत होगी, क्योंकि आ, जो आदित्य ठाकरे जी थे वो गए पाँच साल से कहीं दिखे नहीं। अभी जो दिखेगा, जैसे milind deora जी ऑलरेडी यहाँ से द-, दो बार खासदार हो चुके हैं, तो वो काम करते हैं, लोगों को मालूम है, तो वो जीत जाएंगे।
अच्छा, milind deora के <clears throat> बहुत सारे समर्थक भी हैं। आपको क्या लगता है बहुत सारे युवा नेता इस चुनाव में हैं, उसका फायदा होगा आपको?
हाँ, फायदा होगा, क्योंकि अगर एजुकेशन ये सब में जब प्रॉपर जा रहा है तो उसका फायदा ऑब्वियसली होने ही वाला है।
जी, फायदा होगा ऐसे लग रहा है। मुंबई की क्या समस्याएं हैं, Worli में क्या चाहिए, मतदाताओं की अपेक्षाएं क्या है?
Worli में ये चाहिए जो लोगों से मिले, जो लोगों को मिलके उनकी समस्या छुड़वाए। आज आप देखेंगे दो, दो ढाई साल से सीएम खुद वर्षा पे उनके थाने के घर पे मिलते हैं, लोगों की समस्या जानते हैं, वो उनका, उनका सो-, प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। लेकिन
नहीं, मैं पूछना चाहती हूँ कि मुंबई की जो समस्या है, ट्रांसपोर्ट है, ओपन स्पेस है, और आपकी क्या मांगे हैं?
मेरी, अ, मुंबई के बारे में एक, एक, एक ही मांग रहेगी, जो अभी, अ, सीलिंग हुए दो मुंबई में, उनके बाद ट्रांसपोर्ट का तो सॉल्व हुआ है, लेकिन मुंबई में सबसे बड़ा एक झोपड़पट्टी मुक्त होनी चाहिए मुंबई में। और हमारे सीएम ने घोषणा की है कि जैसे वो सरकार पे आएंगे ये पूरे मुंबई में झोपड़ी मुक्त कर देंगे।
अच्छा, ये झोपड़ी का झुग्गी का भी समस्या है, फिर भी मुंबई में कोस्टल रोड हो रहा है वर्ली में एक तरफा, और एक तरफा छोटी-छोटी चाल है, जो पुरानी चाल है उनका भी पुनर्वसन होना चाहिए, यह भी मांगे हैं। और क्या लगता है आपको मुंबईकरों को क्या चाहिए?
सबसे पहले तो वर्ली में के जो लोग रहे यहाँ पे रहते हैं वो मिडिल क्लास के जो चौल से रहते हैं, तो हमारे यहाँ वर्ली नाके से लेकर लोअर परेल तक का जो सौ फीट का भी ये उद्धव ठाकरे के जो ड- पाँच साल का जो कार्यकाल था एमएलए का, उस समय में पिछले पैंतीस साल से वहाँ के लोग नाइन्टी परसेंट लोग शिवसेना को वोट देते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी जब सौ फीट का उधर रास्ता बना है और उनको उधर ही घर देना चाहिए था, वो आदित्य ठाकरे ने कुछ उसके बारे में प्रयास भी नहीं किया। उनके काल में डीपी जो दो हज़ार चौंतीस का हुआ है उसमें उन्होंने, उनको मालूम है कि यहाँ के अपने लोग हैं जो शिवसेना का गढ़ माना जाता है, जहाँ से दो दो एमएलए चुन के आए हैं, तीन महापौर चुन के आए हैं और कई सारे नगर सेवक शिवसेना के स्थापना से आए हैं और वो सारे मतदाता उनको वोट देते हैं। उसके बावजूद भी दो हज़ार चौंतीस की जो अभी डीपी आए हैं वो डीपी में उन्होंने उन लोगों का किधर भी वो उधर रहने जैसा जो डेवलपमेंट होना चाहिए वो सुविधा नहीं की है और इसलिए उन लोगों को अब जब रास्ता रोड के राइडिंग में जाएंगे तो उनको बेघर होना पड़ेगा। इसलिए हमारे एकनाथ शिंदे साहब जो है हमारे शिवसेना पार्टी के, उन्होंने वहाँ के लोगों को कमेटी को वर्षा में मिले थे तो उनको बोला कि मैं वहाँ क्लस्टर डेवलपमेंट करके जो मेरे नगर विकास यूडी डिपार्टमेंट में जो डीपी चेंज करना है वो चेंज करके मैं उधर ही लोगों को देगा।
जी जी वर्ली बिल्कुल, सरकार ने आश्वासन दिया है कि वर्ली के जो मूल निवासी है उनके विकास के लिए काम करेंगे। आपको क्या लगता है आदित्य ठाकरे जो, अ, महाराष्ट्र गवर्नमेंट में मिनिस्टर भी रह चुके हैं, एनवायरनमेंट में बहुत ध्यान है उनका, उनके बारे में आपको क्या लगता है?
अ, मुझे लगता है कि एजुकेशन प्रॉपर होना चाहिए, जो, जो पुअर पीपल है उनके लिए ज़्यादा कुछ बेनिफिट्स होना चाहिए और ये जो रास्ते रोड है वो ज- उसमें ज़्यादा डेवलपमेंट होना चाहिए बस।
लेकिन मैं और भी कई लोगों से बात करना चाहती हूँ। आपको क्या लगता है <clears throat> मुंबई के लोगों की क्या मांगे हैं?
आ, मुंबई की लोगों का क्या मांगे हैं? आ, मुंबई तो अपने भारत का सबसे सुपर और बेस्ट महानगर पालिका के रूप में सबसे बेस्ट शहर है और मैं चाहता हूं कि इससे भी बेस्ट हो और उम्मीद सबसे ज़्यादा मैं नरेंद्र मोदी जी से रखता हूं, क्योंकि आज के युग में और अगर देखा जाए तो बाकी राज्य के जो भी चुनाव हो, जो भी नेता हो, जो भी मुख्यमंत्री पद पे जाए वो बात अलग है, लेकिन केंद्र सरकार सबसे ज़्यादा इसमें भूमिका निभाती है।
जी। बिल्कुल, मुंबई के, मुंबई का विकास अगर करना है तो केंद्र सरकार की भी जिम्मेदारी है और इसलिए भाजपा के बारे में लोग बोल रहे हैं। आप क्या बोल रहे थे कि वर्लीकर की क्या मांगे हैं?
वही करो कि एक ही, एक ही मांग है कि जो भी यहाँ से आमदार खासदार वो चुन के दे- देते हैं, वो चार साल गायब होते हैं और वो अगले इलेक्शन में ही दिखते हैं, लेकिन अभी वो लोगों की मांग है कि हमको मिलने वाला, दिखने वाला और हमारे समस्या सोड़ने वाला यहाँ का आमदार खासदार होना चाहिए।
जी, पहले इलेक्शन के टाइम में ही सिर्फ खासदार या आमदार यहाँ आते हैं और वर्लीकरों की जो मांगे हैं वो सुनते नहीं, ऐसे ये लोगों का कहना है। Worli में आदित्य ठाकरे खिलाफ milind deora खिलाफ मनसे के संदीप देशपांडे, ऐसे चुनाव होने वाला है। Worli की अगर बात करें तो बहुत सारे युवा नेता है, इसलिए युवाओं से बात करेंगे। आपको क्या लगता है इस लड़त में क्या होगा?
मैम ये हमारे milind deora जी जीतेंगे यहाँ से।
milind deora जी जीतेंगे। आपकी क्या मांगे हैं आपके नेताओं से?
मेरे तो कुछ है नहीं, उतना कुछ पता नहीं है मेरे को। बस जीतने चाहिए, अगर सपोर्ट तो कर रहा हूँ पूरा, जीतने चाहिए और क्या।
लेकिन आपको रोजगार चाहिए, शिक्षा चाहिए, क्या चाहिए?
एजुकेशन थोड़ा बस, और रोजगार भी चाहिए।
आपकी सरकार से क्या अपेक्षा है?
मेरे अभी कुछ नहीं है।
सरकार से कुछ अपेक्षा है नहीं है। आपको क्या लगता है क्या मांगे हैं Worli के लोगों की, मुंबई के लोगों की?
मुंबई की लोगों की मैं मांगे है तो वो लोगों से ही पूछनी चाहिए ज़्यादातर। सरकार कोई भी आए, मतलब milind deora जी आएंगे इस बार, वो तो मालूम है। जब आएंगे तब काम अच्छा ही करेंगे, फॉर द पीपल और बाय द पीपल ही करेंगे काम वो।
Worli में aaditya thackeray वर्सेस milind deora के खिलाफ संदीप देशपांडे मनसे के नेता है। ये तीन नेता चुनाव में एक दूसरे के खिलाफ लड़ रहे हैं। हम लोग Worli के मतदाताओं से बात करेंगे। आपको क्या लगता है युवा नेता अगर चुनाव में खड़े हैं तो क्या परिणाम अलग होगा?
युवा नेता मतलब किसको युवा नेता मानते हैं आप? आदित्य ठाकरे जी को मानते हैं या संदीप देशपांडे को?
आदित्य ठाकरे है, milind deora भी युवा नेता ही है।
आदित्य ठाकरे युवा नेता बोल करके पिछले पाँच साल पहले यहाँ पर आए थे और वो बाला साहब ठाकरे के नाती है, इसलिए लोगों को ऐसा लग रहा था कि इनको एक मौका देना चाहिए और हम लोगों ने वर्लीकर की जनता ने यहाँ पे उनको अच्छा मौका दिया। लेकिन मौका मिलने के बाद पिछले पाँच साल वो यहाँ पे दिखे भी नहीं, ना उनका एक जनसंपर्क कार्यालय यहाँ पे खुल सका। इस वजह से अभी इस बार में हम लोग Worli की जनता बोल करके हम लोग ऐसे विधायक से तो त्रस्त है जो Worli की समस्याओं को न सुलझा करके, यहाँ को लोगों को न मिल करके, और वो अपने ही मस्ती में रहता है और लोग बात करता है कि Worli ये प्लेस बनाएंगे। आप Worli की परिस्थिति देखेंगे तो एक Worli गटर हमारे की यहाँ पर है, बस उसके अगल बगल में सिर्फ पतरे का शेड लगाना और चित्र बनाना और रेस कोर्स के बगल में एक साइकिलिंग ट्रैक बनाना, उसकी परिस्थिति आप जा करके इस बार देखें।
ठीक है, आप जो बोल रहे हैं कि जो सच में समस्याएं हैं उसकी तरफ ध्यान देना चाहिए। आपको क्या लगता है वर्लीकरों की क्या मांगे हैं?
वर्ली करोड़ की जो मांग है वो स्थानिक है। यहाँ का जो उम्मीदवार होना चाहिए वो स्थानिक होना चाहिए, यहाँ की समस्याओं को जानने वाला आदमी चाहिए।
कौन सी समस्या है ये थोड़ा बताओ।
पे, अ, जो पुरानी झोपड़पट्टियाँ जो यहाँ पे जो बहुत सालों से हैं वो आज भी वही परिस्थिति है। 25 सालों से कोई भी डेव-, झोपड़पट्टियों का डेवलपमेंट नहीं हुआ। यहाँ पे प्रेम नगर है, सिद्धार्थ नगर है, आगे माया नगर है, जीजा माता नगर है। ये मैं कम से कम 25 सालों से देख रहा हूँ, ऐसी ही है। और मिलिंद अपना ये aaditya thackeray ने क्या किया 5 सालों में? एक भी झोपड़पट्टी किसी भी एरिया की झोपड़पट्टी को डेवलप नहीं किया। इवन बीडीडी चाल का जो डेवलपमेंट हो रहा है वो फडणवीस साहब के टाइम पे हुआ था और उसका जो इम्प्लीमेंटेशन जितना फास्ट करना चाहिए उतना आदित्य जी ने नहीं किया है।
तो आपको लगता है Worli का विकास होना है तो बीजेपी की गवर्नमेंट आनी चाहिए? आपको क्या लगता है Worli जो इलाका है पहले मराठी लोगों का इलाका था, अब बहुत सारे बिगर मराठी लोग भी आए हैं और बढ़ रही है Worli, आपको क्या लगता है?
नहीं नहीं, जैसा है कि इस- मैं एक मिल कामगार हूँ, जबकि यहाँ पे Worli, Worli में अनेक मिल थी, यहाँ पे सेंचुरी मिल, मुरारजी मिल, अ, बॉम्बे डाइंग, मधुसूदन, सभी मिलों की हालत ख़राब है। मैं जहाँ क्वार्टर्स में रहता हूँ वहाँ पे गए, मैं मेरा जहाँ पे जन्म हुआ, पचास साल हो गए मेरे को जन्म हुआ, लेकिन हमारे क्वार्टर्स की ऐसी हालत है वहाँ पे अभी जो आप बोल रहे हैं युवा नेता उनको, वो पिछले पाँच साल हम लोग ने उनको चुन के दिया, लेकिन पाँच साल के बाद परसों आए, नीचे से सिर्फ हाथ हिला के चले गए, लेकिन लोगों से बात नहीं की कि क्या समस्या है क्या है। हमारे यहाँ पे आपके रोड की अवस्था देखो, हमारे बिल्डिंग की अवस्था देखो, जबकि हम हमारी जान मुट्ठी में लेके हम लोग वहाँ पे रह रहे हैं।
जी, ऐसे बहुत सारी पुरानी बिल्डिंग्स Worli में है, उसके खिल-, उसके साथ में हाई राइजेस भी बहुत सारी बन रही है। अभी Worli की बात करें तो सी लिंक है, कोस्टल वे है, ऐसे इंफ्रास्ट्रक्चर भी बन रहा है, उसके बारे में क्या लगता है?
मैडम आपको पता होगा ये महायुति के सरकार में ये गति मिली हुई है। अढ़ाई साल उबाठा का सरकार था, मुख्यमंत्री दे-, अपने उद्धव ठाकरे साहब थे और यहाँ के पालक मंत्री बोल करके उनके सुपुत्र aaditya thackeray जी थे। लेकिन उस समय में जो भी डेवलपमेंट के काम शुरू थे सब कामों को रोका गया। फिर वो मेट्रो का काम होगा, आरे कॉलोनी का विषय आपको पता होगा, पेड़ नहीं काटना, ये वो सारे नाटक कर रही है।
लेकिन महाविकास आघाड़ी ने कोरोना के टाइम में बहुत अच्छा काम किया, ये भी बात है।
महाविकास आघाड़ी ने कोरोना के टाइम में सिर्फ फेसबुक लाइव किया है, बाकी कुछ नहीं किया। वो माझा परिवार माझी जवाबदारी, उनका ये नारा रहा है उद्धव जी का कि माझी परिवार माझी जवाबदारी। उन्होंने हमारे जनता के लिए कुछ नहीं किया, वर्लीकरों के लिए कुछ नहीं किया। परिस्थिति इतनी गंभीर थी कि उतने समय में एक बार वहाँ का विधायक यहाँ देखने तक के नहीं आया कि Worli के मतदाता हमारे किस हालत में है।
जी, Worli के ज-, जिन जिन लोगों से हम लोग बात कर रहे हैं वो aaditya thackeray से प्यार भी करते हैं, लेकिन अभी उनको थोड़ा परिवर्तन चाहिए। आपको क्या लगता है महाराष्ट्र में किसकी सरकार बनेगी?
देखिए, केंद्र में भारतीय जनता पार्टी और उसके स-, सहयोगियों की सरकार है। हमारा ऐसा मानना है कि महाराष्ट्र में अगर, अ, बीजेपी और उस महायुति की सरकार बनी तो डेवलपमेंट काफ़ी अच्छे होंगे और डबल इंजन की सरकार, अ, देश में प्रगति करेगा।
डबल इंजन की सरकार बननी चाहिए। मुंबई, मुंबई को भी डबल इंजन चाहिए।
दौड़ेंगे, चाहिए चाहिए चाहिए।
वर्लीकरों को ऐसे लगता है कि मुंबई को, हमारे राज्य को डबल इंजन चाहिए। aaditya thackeray की यहाँ से जीत होती है या milind deora उन्हें कड़ी चुनौती देती है या मनसे के संदीप देशपांडे क्या काम करते हैं, ये देखना होगा। वीडियो जर्नलिस्ट सुमंगल तांबे के साथ आरती कुलकर्णी, वन इंडिया हिंदी के लिए।